सातना शिरी वाहे गुरू साहेब जीयो परम सनमान्यो गुरूरू गुरू खाल्सा सा संगत जी वाहे गुरू जी का खाल्सा वाहे गुरू जी की फते चाल रहे लड़ी बार परसांग तान तान शिरी गुरू नानक देव साहब जी अधे आईच पंज में वेच आज अपां कमल लैन दा परसांग सर्वन करांगे आओ पड़े प्रेम नाल इह परसांग सर्वन करगे सचे पाशा तान शिरी गुरू नानक देव साहब जी कदे सागर ते चल दे सन अते कदे तरती दे जन दे सन चल देया चल देया कई दिन भीट गए ताद एक नेडे नगर आया जेडा के बड़ा सुन्दर अते शोबा वडा सी उस दे चारे पासे बाग बगीचे शोब रहे सन वड़ा स्वर्न मई किला बिराज रहा सी सारा नगर जगमा करदा चमक रहा सी जद गुरू जी नगर दे निड़े पहुँच गए ते गुरू जी एक थां बैठ गए ओना ने पाइमर्दाने नू केहा होन नगर वे जाओ ते पोजन चाके अपनी पोख मिटा लो पाइमर्दाने ने केहा हे प्रभू जी मेरे पले तां एक दाम भी नहीं है बगएर मुलतों किस दे कर जाके कि में खाल लवांगा मेंनू तां इस थांदी कोई पहचान नहीं है पर मेरे टेड़े विच बहुत बोख लगी होई है गुरू जी ने मुक्तों पर सन होके एह बचन केहा सारा नगर ही ते नू पोजन देवेगा जित्ते सुन्दर पोजन विखेंगा जो कुछ चाहो लेके खालो पाई मर्दाने ने केहा प्रभू जी नगर विच मेननू फड़ावोगे अते मर्दा पसों मेननू मार पवावगे चोर सामझे के मेननू कैद कर लेणगे ओ मेननू बन लेणगे फिर मैं चंगा पोजन खावाँगा गुरु जी ने केहा नगर विच जे तनू कोई फड़े ता उते मेरा ना कैदेना ओ तनू छाट देनगे फिर मन पोदा खायो ए सुनके पाई मर्दाना बड़ा खोशोया ओ तरोंत नगर विच चला गया ते उते पोँच गया जिते चौंक सी अते जितों चार बजारानू गरा जानदा सी ओते सोने दिया अनेक दुकाना सान जेडे सोने नाग जाड के सुन्दर गयाने बना रहे सान दुकाना विच सुन्दर मिठाई पई होई सी कडा परशाद पूडे अते पूडिया बणिया होई सान मनोखो थे देवते वांग फेर रहे सान ओनाने कई परकार ते पुछे आ, राजे दा की ना है, फिर इस नगर दा नाम बताओ, मैंनू सारा बरतांत सुनाओ, एथे किस तरह विभार होंदा है, जेड़े के सारे बजार सोने दे बने होई हन, एह सुनके उस आदमी ने बचन कीता, इस नगर दा नाम स्वर्नपुर है, जेड़ा बड़ा प्रसिद है, कमल ने राजे दा ना है, जेड़ा के राजया दा राजा है, एह हो जेहा राजा, आज तक कोई नहीं होया है, किसे चीज़ा कोई मूल नहीं है, जो चौदे हन, लेलेंदे हन, हटी दे जेड़े मिठे पदार थन, सब तरम अर्थ दे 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 हन, देश आते वि पोजन करना चौदा हाँ मैंनू प्रदिसी समझे लो अते अपना ना दास दियो ए सुनके उस मनोख ने कहा मेरा ना तरम सिंग है जो तरडे माने वे चिछा है दुकान तों ओहो पोजन लेके खालो ए था कोई भी ना नहीं करदा जो भी कुछ लेंदा है मोल रही थी प्राप्त करता है पाई मर्दाने ने कहा मैंनू अपने हथा नाल देओगे ताद लेके कुछ खावांगा बिना पिशान देके में लेलवांगा मांगदें भी मैंनू शर्म हो दी है तरम सिंग ने ए सुनके कहा आओ तो अनू मैं पोजन लेके देंदा है जे तो अड़े होर भी साथी हैन ता ओना वास्ते भी किसे चिजिक तो बगएर पोजन लेलो उसनू पाई मर्दाना कहन लगा मेरे नाल दो साथी हैन पर उह दो में पोजन नहीं शाक दे तुसी चल के में नो पोजन ले देओ मेरे टेड़े विच बहुत पोखल लगी है उसनू मैं दूर करा एक आगे चल पे ते एक दुकान देगे जाके खड़े होगे तरम सिंग ने दुकान वाले नो कहा के टाई सेर पोजन दे देओ पाई मरदाने ने फिर परसान होके पोजन शकया अते जाद पेट पार गया ता बाद विच पाणी पीता फिर सारे नगर नो फिर के विख्या अते हरदे विच बहुत परसान होया चार कड़ियां विच सब कुछ वेखके मरदाना फिर मुड के गुरुजी दे पास पहुंच गया दूर तो ही पाई मरदाने नू वेख के गुरुजी ने एह बचन कहे सुनाओ किस तरह नगर वेख्या तेरा मुखडा खुशी नाल खेड उठया है तेरा हिर्दा हुन परसान हो गया है पोजन छाके बहुत त्रिप्थ होया जाबदा है पाई मरदाने ने कहा हे प्रभुजी मैं इसनों के में बयान करा मैं अजेहा था आज तक जिन्दगी वेच किते नी देख्या एता सोने दी नगरी है अते स्रेष्ट कार बने होई हन बनेया बनेया सुन्दर पोजन मिलदा है जिलेबी, पूडे अते कडापूरी सारे खाने सुन्दर टांगनाल रखे होई हन लड़ू, रसगुले अते बहुत मिठाई, भूंदी याद कई पकवान बनाए होई हन बिना मोलतों पोजन दिन्दे हन जिमे केसे जी रूची होवे, जो मर्जी लै सकदा है एक मनोख मैनों मिलया सी, जिसदा सुबा बहुत चंगा सी उसने मैनों बहुत पोजन दिवाया अते इस तरह मैनों केहा जेडे तेरे होरवी साथी संगी हन ओना वास्ते, निशांग होके पोजन लेलो मैं उसनों केहा सी, मेरे नल दो साथी हन पारोव पोजन नहीं चाकदे, संतोग करके निराहार रेंदे हन पहला मैं पोजन चाके त्रिप्थ होया बाद वेच फेरके सारे नगर नूं वेख्या पाई मरदानने तों सुनके, गुरु जी बहुत परसान होये अते केहा, तू पलाकारज कीता है, सब कुछी ते मन पोधा होया है फिर गुरु जी ने केहा, मैं शबदा गयान करदा हाँ होन तुसी एथे अराम नल बैठो पाई मरदाना बैठ गया, ते फिर पुछन लगा इस नगर वेच मर्द किस तरह कम कर दे हन जीना पा सारे सुक बगैर मोल दे प्राप्तो जान दे हन अते जड़े रात देन ऐश कर दे हन शिरिगुर नानक देवजी ने केहा हे पाई मरदाने एथे कोई चूठनी बोल दा एथा विशाल तरम कला वाला है सारे देश विचों पापनू बार कड़ देता है हेरदे विच सच अते संतोख तारन करके रख दे हन एथे नर्वनारी आपस विच पोग नहीं कर दे एथे द्रिष्टी पोग दी रिती चल दी है पोन दान नाड सब दी प्रीत है फिर पाई मरदाने ने केहा तुसी अस्चर्ज बृतांत सुनाया है सारी रिती ही नवीदसी है मैं ता एक किते भी वेखी सुनी नहीं है गुरू जी ने केहा करतार अस्चर्ज है एक अंकार वह गुरु बेयंत अतेपार है उस दे सारे चिरित्र भी अस्चर्ज हन हो किसे देवी चेत विच समझ नहीं आ सकते आपने आपनों निके तो निके किनके बराबर वेक के वी मनों खिरदे विच आकर देहान होचे करामातन दिखोंदेहान अते देल विच जार नहीं सकते कालियों के विच इस दे बराबर होर कोई दूसरा स्रेष्ट राजा नहीं होया है स्तारा राजे इस दी इन मांदेहन इह महान गुणवान अते तर्मी राजा है एस उनके पाई मर्दाना कहन लगा इस था रह के गुजरान करो वड़ी रमनीक था वेखी है बणाया बणाया चंगा पोजन मिलदा है शिर्व गुरु जी ने कहा असी आप कुझ नी कर सकदे जित्थे करतार ले जाएगा चले जावांगे ए कह के गुरु जी जीना दे दर्शन करन नाड पाप नस जान दे हन चोप हो गए गुरु जी जीना दा नाम लेंड नाल ही जम पैपीत हो जान दे हन ओना दे ओथे बैठे हां सत देन बीद गए पाई मरदाना सवेरे आते शाम नू दोमें मिले नगर विच जान दा सी ते मंग के पोजन खाया होंदा सी जिस दुकान दे के जाके पोजन मांग के खानदा सी पोड़े पोड़ियां आदग दा आहार करदा सी अते खाखा के बहुत परसान होंदा सी एक देन उस दुकान दे उसनों तरम सेंग मिले आ पुछन लगा तेरे जो दो साथी हन ओ कदे नगर विच नहीं वेखे ओ पोजन किस तों लेके शाग दे हन पाई मरदान्य ने कहा ओ संतोखी हन इस करके नहीं ओ दे हन जे कोई प्रेम प्यार ना ले जावे तां खालें दे हन ओ स्तरा नहीं खान दे हन ते पौणा हारी रेंदे हन ओ एक बाग दे विच बैठे हन एस उनके तरम सिंग ने मानवे चे गल पकी कर ली के एना महान संता नू जरूर मिलना जाईदा है उसने पंज सेर स्रेश्ट पोजन लेया अते गुरु जी नू मिलन खातर ओथे आगया जिते गुरु जी बैठे सन ता दो थे पाई मर्दाने नू नाड लेके पहुंचेया ता तरम सिंग ने हाथ जोड के गुरु जी दे चरना ते बंदना कीती गुरु जी अगे पोजन रखे आते केहा हे संत जी मैं पोजन पेट दे तोर ते लेके आया हा इसनू छको आवदी महमा सुन के आया हा वडे मो रुपी जंगल लई तुसी दावा नल पाव वन अगनी हो तरम सिंग नू वेक के गुरु जी बोले ए पोजन किसने पेट जया है सानू दसो तुसी कौन होंदे हो किस परयोजन हेते थे आये हो सानू सारा ब्रतांत सुनाओ हाथ जोड के तरम सिंग ने बचन किता हे संत जी तुसी मुक्ती दाते हो सात देन तो अनू इत्यायन हो गे हन नगर विच तुसी अपने चर्ण नहीं पाए अते ना ही पोजन शकया है इस जंगल विच ही बैठे हो आप जी दी एह शुद रिती सुनके मैं प्रेम नाड एह पोजन ले आया है नगर दा राजा कवन लैन है ओ बड़ा तरमवान अते हंकार तो रहत है अपना नीजी बल दूसरे नू नहीं वखोदा किसे भी रिती नाड किसे नू दुखी नहीं करदा सारे नू अपना समझदा है बहुत सेहन शील है मानो किरपा दिखान है हे संत जी पवितर पोजन नू छको मैं अपनी सारी वारता आपनो दस दती है पगता नू प्यारे पाव गुरु जी अपने मुखतों बोले एथों दी सारी रिती असी पहचान ली है असी इस थान दा पोजन नहीं खावांगे असी राजे विच एक दोख विख्या है जित्थे कोई दोख न होवे ओथे ही पोजन पवितर हुंदा है ए सुनके तरम सिंग बोले साड़ा राजा निरदोख है केड़ा दोख तुसी उस विच पाया है आपने मुखनाल सानू दसो गुरुजी ने कहा जिस विच दोख हुंदा है ओहो ही जानदा है दूसरा उस दोख नो पहचान नहीं सकदा दूसरे दे मांदी का था कौन जान सकदा है एह कहके जगदे ना चोप हो गए चरना ते बंदना करके फिर तरम सिंग राजे दे पास गया ते केहा एथे तेनफ की राए हन हे राजन मेरी बेंती कानला के सुनो ओना विचो एक नगर विचा के पोजन करदा है दूसरे दो जंगल विच बैठे हन सत्ता दिनातों उना ने पोजन नहीं किता है मैं पोजन लेके गया सी तद भी उना ने पोजन नहीं शक्या केंदे हन राजे विच दोख है एसलिए असी एथोंदा पोजन नहीं शकांगे दोख बारे में पुछा सी पर उना ने दस्यानी केंदे संग के राजा आपने हिर्दे विच सब कुछ जानता है कमल लैन एह गल सुनके बहुत हैरान होया अते कई परकार आपने मन विच गिंदतियां गिंदता रहा है उसने कहा चलो उस सांतनु जाके वेखिये जड़ा सता दिना दा बार बैठा है एक एके तरम सिंग नो नाड लेके बड़े उत्षा नाड गुरु जी दे दर्शन करने हित चल पया उत्तम वस्ता हाथ विच पेट करने वास्ते लेलियां कई योदे अते मंतरी उस्ते नाल सन राजा जिसनु किसे परकार दहंकार नहीं है हाथ जोड़के बंदना करके गुरु जी दे पास बैठ गया अते केहा हे संत जी मेरे विच केटा दोख है गुरु जी ने फिर उसनु केहा हे राजन जे तुम मन विच इस तरह जानदा है के सब मनव तो अड़े वर्गे हन फिर उननो अपनी इन क्यों मनोदा है तो अड़े मनदा हाले तक कुमांड नहीं मिटा है उस वास्ते हंकार नो छड़ना बहुत मुश्कल है जिसने सारा जग अपने दीन कर लिया है जनम मरंदे बंदना नो जिस मनुख ने जितना जान लिया है ओहो ही जगत विच सब तो वड़ा सूर्मा है बाद विच ओहो महान मोनू जितन लिंदा है राजे ने कहा मैं तक किसे नो कुछ नहीं केंदा आप पे ही ओहो मेरी इन मन लिंदे हन फिर भी जे मेरे विच हंकार वेख दे हो ता संत जी आप ही इसनो दूर करो गुरू जी ने कहा जे हंकार ता नाश करना चौनदा है ता सुदर से राजे दी इन मन लो ता दसी समझांगे के तू निर्दोख है जे तू बचन मन लवे ता जीवन मुक थोमेंगा हे राजन तेरे विच ए हंकार है किस तारा राजे दा मैं महराजा हां इस हंकार नो मार के खतम कर देओ गुरू जी दे दर्शन करके राजा बहुत परसान होया ते गुरू जी दे बचन सुन के बोले आ जे कहूं ता मैं सुदर सेंदे कुत्यां देवी पैरी पैजान दा हां कमल लेंड पाफ गुरू जी बहुत परसान होया ते कहा हे राजा तू तान है जनक वांग तेरी वडियाई है उस दी सेवा सेवदियां ए वडियाई पाई है इस तरह जाद राजे ने सुनया ता संसा करके एह बचन केहा जे मेरे पिछले जनम दी सुद जान दे हो ता सारा परसांग मेनू सुनाओ किस परकार मैं सेवा कीती हते किस तरह राजे जनक ने मेनू एशो राम देता तूसी पूरण संत किरपालू हो किस तरह मेरे एडे वडे पाग होई जगदे इश्वर पाफ गुरू जी एह सुनके बोले जिस समय जनक राजा सी उस समय सफा चन तो अड़ा ना सी तूसी राजे दी बहुत सेवा करते सी एक देन राजे जनक ने बचन कीता कि हमालिया परबदे कंडे तों पाणी लियो ओथे पाणी बहुत ठंडा है इसलिए छेती जाओ मेनों बहुत प्यास लगी है देर ना करो हुकम सौनके तुसी चले गए रस्ते विच ए संकल्प कीता जे मैं भी किसे देशदा राजा हुनदा ता इस तरह दा हुकम करदा देंडरात सुख बिलास विच रेंदा अते जो भी हिर्दे विच चौनदा ओही मंगवालेंदा मान विच ए संकल्प करके पाणी लेके तुसी राजे जनक पास चले गए जल पीके राजा मान विच बड़ा खोश होया राजे ने फिर तो नों केहा मांगल है जो तेरी उभी लाशा है चाटते नों ओह पतारत देवांगा ते उस विच कोई देरी नहीं करांगा तुसी सौनके केहा मैनू किसे चीज़ दी चाहत नहीं है हे राजन मैं की मंगा जिस चीज़ दी लोड हुंदी है तो अथों मिल जन दी है टाल मटोल कर गए ते साचना केहा सन मुखोन करके मुख तों शर्मा गया राजा जनक अंतरजामी सी उसने तो अड़े चेते दी सारी गल जान ली सी तो अनू उसने इंज केहा तू उता ओ वस्त पहला ही मंग चुका है रा विच जो तू संकल्प किता सी तद ही यो हो वस्त तू मंगले सी तू सड़े तो युवड़ा राजा बनेंगा इस परकार दा ओनाने वर देता ए सुनके तूसी दोमे हाथ बने ते राजे नाल एह बचन कीता मैं आतम गयान प्राप्त करनवास ते तो अडिसेवा किती सी उस आतम गयान तो खाली रह गया हाँ उस दा पेदना मिलेया राजे जनक ने कहा काल यूग वेच एक वार तेनू पूरण गुरू मिलनगे ओना तो तेनू आतम गयान प्राप्त होवेगा ओहो तेरे जगदे सारे बंदन काट देनगे राजा कमल यान अपने पिछले जनमदा पर सांग सोण के देल वेच बड़ा उत्षाहित होया निमर हो के गुरू जी दे चर्ना दे टैपया फिर कई प्रकार स्रेश्ट राजे ने बेंती किती तो अडे नालों होर केडा पूरण गुरू हो सकदा है जीना दे दर्शन करन नाल ही सारे दुख दूर हो गए हन नगर वेच चालके होन उसनू पवित्र करो अते वजित्र मेला दे वेच जाके बैठो कई प्रकार दी उस्तत करके अते देल वेच प्रेम तारके गुरू जीनू नगर वेच लाए गए ओथे सोने दे बने मंदर शोबा पा रहे सान अते सुचे मोतियां दियां चालरा मना नू मोर इयां सान मेला दे वेच सुन्दर पलंग डाज दता ते ओस उते गुरू जीनू बठाया कई प्रकार दी सेवा कीती राजा अपने हथा नाल सोनी सेवा करता सी गुरू जी ओथे काफी चेर तक ठेरे राजेनू आतम ग्यांदा उपदेश देता ओना नू समझाया के सारे रूपा वेच एक ही परमात्मा है आते सारे दुखाना नाशकरन वाले नाम दा सिम्रन करन लगे शीरी गुर नानक देव जी दी सेवा करदेशन आते मान दे मोते हंकारनू दूर करदेशन जाद गुरू जीने उत्वों चलन दी त्यारी कीती ताद राजे कमलनेयाने ए बचन कहे मैं भी तो अडेनाल ही चलाँगा राजगती उत्ते किसे होर नू बठा देआँगा गुरू जीने कहा हे राजन राज जोगनू तुसी होर बड़ा करो जाद भी अपने मन विच मेरे प्रतीते आंतार्न करोगे मैं ओसे विले तो अडेपास होवाँगा दूर किते नहीं जावाँगा बहुत प्रकार राजन उत्ती रिज दिता अते अग्ये चलन दी त्यारी किती ताद राजा परम प्रें विच पे जिगया जिमें जल्ब गैर मच्छी मर जन दी है इस तरह राजन उत्ते अपार खुशी करके गुरू जी अग्ये चल पे पाई मरदाना सुख पाके गुरू जी दे नाल चल पे अते उसने गुरू जी दी बेयांत महिमा वेखी सोसा संगे जेते शिरी गुर नानक परकाश गरंथ दे पहले अद दा छपंजमा अदे आइस माप्तूंदा है जी पर सांग सुनो दे होई हो यहां अनेक पुला चुका दिखिए माबक्षनी जी दासनो आग्या देओ वाह गुरू जी का खालसा वाह गुरू जी की फते